तो हवालो स्वागत आपका हमारे यूठेप चैनल हंए इस सब्सक्राइब अबात करने वाले हैं कि गंले में आप गुड़हल के पोदे कैसे हो गया जाये कि गंबले में गुड़ल के पोदे किसे हो गया जाए दिखे दोस्तों यह दो पोदे हमने लगा रखे हैं एक पोदा है रेट कलर का और एक यह है औरेंज कलर का गुड़ल दोस्तों पोड साइज की बात करें तो पोड साइज हमें लेना है 15 इंच यह फिर उससे बड़ा भी चल सकता है तो दोस्तों यह पोदे जो आपको दिख रहे हैं यह हम नर्शरी से लाए थे दोस्तों लगब दो महीने पहले हमने इसे इन पोड में ट्रांसफर किया था दीखिए इसकी ग्रोध कि अच्छी हो गई है बहुत बड़ा गुड़ल के पूल उग रहे हैं इसमें इसमें भी कलिया नहीं आई है इसमें जल्द कलिया आ जाईगी दोस्तों यह गुड़ल के पोदे आप देख सकते हैं कि इतनी बढ़े तरीके से ग्रोब कर सकते हैं आपको इसमें ध्यान रखना है खात गाजी है दोस्तों खाद इसमें आपको डालनी है वर्मी कंपोस्ट एक या फिर आफ डाल सकते हैं इसमें गोवर की खात ज्यादा इसमें कुछ न्यूटिशन की आशकता झाया होती कि दliस्तों आप नॉर्मली समें घ Abi कहाद डाल सकते हैं तो सेलनी की हम बात इतनी बढ़िया तरिके से ग्रोव कर रहा है और ये ओरेंज वाला गुड़ल का पोदा है इसमें फूल भी ठेर सारे आ चुके हैं एक फूल इसमें आ रहा है तो इसी तरह आप इन पोदों को ग्रोव कर सकते हैं इसमें को साओधया में पर रखना आशक होती है दोस्तों इसमें मिली बग का अटेक हो सकता है इसके लिए आपको नीम आवल का इस्प्रेय करना इसमें जरूरी है ज्यादा की कीड़े इसमें लगते नहीं है वैसे आप नीम आवल के इसमें करते रहे हैं हाफते में एक आपे देया होते इस बारा मेने चलने वाले पोदे हैं दोस्तों तो आप लग शक्ते एक बार यह शे लगा है और साल बर आप डेड़ फूलीष में पा सकते हैं प्रूनिंग समय-समाई पर करते रहे हैं जिससे इसकी ग्रोथ अच्छे से होती रही है देखे कितना अच्य तरीके से इसमें फ्लॉर आ रहे हैं दोस्ते तो इसी तरह आप गुड़ल के पोदे लगा सकते हैं देखिया हमने दो पोदे लगा रहे हैं